वेलकम बैक दोस्तों एक बार फिर से स्वागत आपका हमारी चैनल रिप्यार सॉलिशन में और आज कि इस वीडियो में आपको बताएंगे सैमसंग ट्विन कूलिंग साठी चार सॉलिटर का पास फ्रिज है और जो इसमें फॉल्ट है उसके बारे में बताएंगे अभी यह देखेगा यह इसका स्पैसिपिकेशन स्टीकर लगावा है यहां पर आल टि फोटी सेवन तो इसके बारे में आपको कर रहा है इस में क्या फॉल्ट है और एपकर घिताएंगे नीचे का जडूर है कि अलाम सेखे घूल रहा है पर उपर वाला डोर जो है देखिए का आप पूरा प्रेशर लगाकर भी खोल रहा है जब भी नहीं खोल रहा है देखिए पूरा फ्रीजी आगे को आ रहा है देखिए तो इसमें जो फॉल्ट है उसके बारे हम बताएंगे आपको तो इसको हमने डाइग्नोज करने की करी तो हमने फिर आपको पताते हैं कैसे ठीक करा इसको तो हमने इसमें काफी पीन वागारा फटाई सब करी पर लिंग डोर इसका नहीं खुला असानी से तो हमने इसको लीव कर दिया करीबन एक तेड़ घंटे के लिए हमने चोड़ दिया डोर को बंद इसके बाद काफी थार शोड़ने के बाद इसको फिर हमने खोला मारा लगबग्त दो घंट चई कैसे बंक बंद करने के ले खुल गया हमारे धूर दो ऐसमेरे हमारे फॉर बंद करें एक बाद बंद कर दो छकूलता नहीं जल्दी से फिर इसको दो रहा पास हमें फ्रेट करना पड़ता है जब ही खुलता डोर यह तो इसमें जो फॉल्ट हो दिखाएंगे आपको की डोर क्यों इसका ऐसे वेक्विम हो जाता है क्यों इसमें डोर बंद होने के वाद खुलता नहीं है तो इसी फॉल्ट का श्ठीक करेंगे इसमें तो सबसे पहले सेप्रेट है और नीचे रेट वाल वेख तक नहीं जाता है और और डबल फैन लगे में ऊपर अलग फैन है और नीचे वाले 관련 के लिए इसमें अलग फैनले लगा होता है तो इसमें जो बेसिकली फाल्ट आए है कि डोर इसका फ्रिजर का बंद होने के बाद खुलता नहीं जल्दी से उसी को आज ठीक करेंगे बताते हैं आपको इसका डोर क्यों नहीं खुल रहा था बने रहेगा वीडियो में तो इसके लिए यह देखेगा आप इसकी कूलिंग क कोईल जो है यह फ्रिज हमने बंद करवाने के पाद देखिए यह नीचे इसमें जो सारी आइस इसमें जमी हुई है कोलिंग कोईल देखेगा बैक साइट पूरी इसकी हेटर भी इसमें ढखावा है और पूरी कोईल के नीचे सारी आइस इसमें जमी हुई है तो सबसे पहल देंни हैं हमें तो इसके लिए इसकी डस को निकाल देते हैं डुझा यह दो जैका एक सेंसर है और एक स्टैय साथ ही लगे होते हैं ज्यान समय शेके हम ने कोलिंग कोईल के नीचे की जो आईस इसको मैल्ट करने के लिए तो एक कप की सायता से हम इसकी सारी जो कोलिंग कोईल के नीचे की आईस है गरम पानी डालके मैल्ट कर लेंगे तो इस फॉल्ट को रिमूव करने का एक तरीका ये है कि इसके एक तो सारी की सारी पीछे की जो आईस है वो हमें सारी मेल्ट करनी होगी जिससे की इसका वैक्यूम टूट जाएगा फ्रेज का और ये डोर इजिली खुलेगा फिर तो पहले हम इसकी जो है कोलिंग कोईल की सारी नीचे की आईस मेल्ट करेंगे उसके बाद ये देखिएगा इसका जो ये सेंटर डक्ट का वैंटिलेशन है ये भी पूरा दिखाते हैं भी खोल के आपको इसके कंडिशन क्या है ये देखिएगा ये इसको ऐसा खोल लेंगे आप पीछे की साई कलिप लागें वह उनको ऊपर की तरफ पुशकर ही क्ख खोल जाएगा ये हमने इसका स्ंटर डक्ट का फ्रेम खोल लिया है और ये देखिए ये सारी जितने बीसके डक्ट हैं हापर टोडल सिक्स डक्ट हैं 6 के 6 ducts सारे block पढ़ें और इनमें समय on ice है ये देखिए ये ice है सारी ice है यहां पर सारी ice भरी पढ़ी है नीचे ये सारे block होए पढ़ें ice से जब ये ब्लॉक हो जायेंगे तो इसका circulation air का रुख जाएगा यहां से तो इसके लिए पनी पानी का पाइप लगवाया कस्मर से और यह पानी का पाइप है इसको आप इस तरीके से चलाएंगे तो तकरीबन इसमें आपको एक से दो गंटा लग सकता है इसको डक्ट को क्लीन करने में छेओ की छेओ डक्त हैं देखें कि अपना गंदा हुआ पड़ा सारक सारा तो इसमें तकरीबर आपको टाइम तो फोड़ा सा लगता है बड़ एजीली हो जाता है तो यह हमने इसमें पानी का पाईप चलाया और इस छेओ की छेओ डक्त इसकी क्लीम करने के लिए बारी बारी करके अपको डक्त खुलने है छे की छे सारी यहां से डक्त कहलगी तो यह इसका जितना भी पाणी है पाईप skept fluor द्रेन आउट हो जाएगा अभी यह ड्रेन आउट नहीं हो रहा है अभी यह सारा पानी जो है फ्रिजर के आगे की तरफ आ रहा है देखेगा पूरा भरावाई और आगे की तरफ आ रहा है तो इसके सारे डक्ट हमने देखेगा क्लेन कर दी है सारी आइस हमने यहां से हटा द प्रेज को आगे से उठाया हुआ था तो यह इटे हटा देते हैं सकी हम यहां से इटे हटा दिये हमने और यह देखेगा आप पूरा स्टेबल हो गया अपर एक जगा खड़ा हो गया और यह आपको दिखाते हैं सकी पैक साइट की कंडिशन अब यह देखिएगा यह हमने ड्रेन होल दिखा दिया आपको पूरे तरीके से और सारी आइस भी हमने यहां से अटा दिये और हीटर का जो हो है वह भी बुरा हमने सेट कर दिया एक तो इस तरीके से हमारे फॉल्ट जो है अब चेक करेंगे इसको कि इसमें यह ठीक हुआ कि नहीं की और अब इसको यह ड़क्टिंग को बंद कर देते हैं हम हमारी फ्रीजर की ड़क्टिंग बंद हो गई यह बाखी तो जानते ही जैसे की इसके दो स्कुरू से यहां टाइट कर देंगे और और उसके अपर से वह ठीक कुलीप लगा देंगे मूर यह इसका जो एयर सर्कुलेशन का जो जितने भी सेक्षन से सारे खुल चुके हैं तो आए दिखाते हैं आपको डॉर का ये देखिए अब ये डॉर इसका इजीली खुलेगा एकदम ये देखिए अब इसका जो वेंटिलेशन पूरा तूट गया है और जो ये वेक्यूम हो गया करें ये जुन फूरों दोटा कि में मिलिब हो चुका हैं तो हमने बताएगा आपको ये वीडियो कैसे लगी लगी है के पर वाइटिंग मी वीडियो मिलेंगे अगली वीडियो में थैंक्स अलोट बाइ